रामकृष्ण परमहंस कहते हैं कि संसार में आंधी में उड़ती हुई पत्ती की तरह रहो। आंधी उसे जहां ले जाती है वह वहीं चली जाती है, कभी किसी घर के भीतर तो कभी किसी कूड़े के ढेर पर, कभी अच्छी जगह तो कभी बुरी जगह। जब भगवान ने तुम्हें संसार में रखा है तो तुम क्या कर सकते हो? सब कुछ उन्हीं के ऊपर छोड़ दो, उनके चरणों में अपने को समर्पित कर दो। ऐसा करने पर फिर कोई कष्ट नहीं रह जाएगा। तब तुम देखोगे कि सब कुछ भगवान ही कर रहे हैं, सभी कुछ राम ही की इच्छा पर निर्भर करता है। इस सब का तात्पर्य क्या है? अपना या आपका या हमारा ये जो जीवन है, अभी जिस हालत में है, अगर हम परेशान हैं, दुखी हैं, अशांत हैं, चिंताग्रस्त हैं, तनाव में हैं, तो ये सब इसलिए है क्योंकि हमने जीवन के सहज प्रवाह को अवरुद्ध कर दिया है। जीवन का जो सहज प्रवाह होता है, जहां हमें साफ दिखाई रहता है, दिखाई देता है कि क्या उचित है, क्या अनुचित है, वहां पर भी हमने तर्क दे दे करके, तर्क दे दे करके उसको चुना जिसको नहीं चुनना था। ध्यान से देखिए, जब भी आपके सामने दो विकल्प आते हैं जिनमें एक सही होता है, एक गलत होता है, और जो सही होता है वो सीधा और साफ दिखाई दे रहा होता है, हम जानते हैं कि उसके लिए कोई तर्क देने की आवश्यकता है नहीं, किंतु फिर भी हम उसे चुनते हैं जो गलत है, और उसके पक्ष में हम अनेक तर्क दे देते हैं। जहां भी तर्क देना पड़ रहा है, समझ लो आप कुछ ऐसा चुन रहे हैं जिसका होना अपने आप में सत्य का प्रमाण नहीं है। चंद्रमा को सूर्य कहने के लिए तर्क देने पड़ेंगे, किंतु सूर्य को सूर्य कहने के लिए तर्क की आवश्यकता नहीं होती है। झूठ को सत्य साबित करने के लिए ही तर्क की आवश्यकता होती है। तो जब रामकृष्ण कह रहे हैं कि संसार में आंधी में उड़ती हुई पत्ती की तरह रहो और जिधर वो ले जाए, जहां वो ले जाए वहां जाओ, इसका अर्थ क्या है कि संसार में वैसे रहो, वो कर्म करो, उस ओर बढ़ो जो तुम्हें मुक्ति की ओर ले जाए, जो तुम्हें ईश्वर प्राप्ति की ओर ले जाए, जो तुम्हें प्रेम की ओर ले जाए। अब उस ओर जाने में अगर तुम्हें समस्याएं आए तो उनका सामना करो। जैसे पत्ती चाहे गंदगी में जाए या अच्छी जगह पर जाए, बुरी जगह पर जाए या कूड़े के ढेर पर जाए, उसी तरह जीवन में फिर समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है पड़े तो करो, लड़ना पड़े तो लड़ो, दुख झेलना पड़े तो झेलो, लेकिन चुनो उसे जो उचित है, जो सही है। और चुनाव का अधिकार हमें मिला हुआ है।
यही हमारी शक्ति है। हर समय हमारे पास दो विकल्प होते हैं, किसी भी चीज को हाँ या ना कहने के। तो चाहे कितनी भी समस्याएं क्यों ना आए, उस चुनाव की शक्ति का सदुपयोग करो और उसे चुनो जो उचित है, सही है, धर्म है, जो तुम्हारे हृदय से उठता है। रामकृष्ण कहते हैं कि संसार में दुर्जनों से स्वयं की रक्षा करने के लिए तमोगुण का प्रदर्शन करना चाहिए, किंतु कोई हानि पहुंचाएगा इस आशंका से किसी को हानि नहीं पहुंचानी चाहिए। देखो, संसार में हर तरह के लोग होते हैं, तो वो यही कह रहे हैं कि संसार में दुर्जन तो हैं, तो उनसे अपनी स्वयं की रक्षा करने के लिए तुम तमोगुण का प्रदर्शन कर लो, दिखा लो कि तुम में भी ताकत है, तुम भी कम नहीं हो, ताकि उन्हें दिखता रहे कि भैया इसको छेड़ना नहीं है। ऐसे नहीं हो जाना है कि धार्मिक हो गए तो बिल्कुल भिखारी हो गए, ढीले ढाले, कोई ताकत नहीं, कोई बल नहीं, कोई चमक नहीं, कोई तेज नहीं। ऐसा नहीं होना है धार्मिक। धार्मिक होना है ताकतवर, मजबूत, शक्तिशाली, हर तरह से, शारीरिक, बौद्धिक, आर्थिक, जिस भी तरह से हो सको, ताकि जो दुर्जन लोग हैं उनको दिखता रहे कि इस व्यक्ति से उलझना नहीं है, नहीं तो वो तुम्हें परेशान करते रहेंगे। तो रामकृष्ण कह रहे हैं कि तुम भी तमोगुण का प्रदर्शन करते रहो बस, पर कभी भी ये मत करना कि कोई तुम्हें हानि पहुंचा देगा इस आशंका में। सिर्फ आशंका है और उस आशंका में किसी को हानि मत पहुंचा देना, बस तुम्हें प्रदर्शन करना है। ये बात याद रखो कि अगर धार्मिक व्यक्ति में बल नहीं है, शक्ति नहीं है, तेज नहीं है, तो वो धार्मिक है ही नहीं। हाँ, वो बल, वो तेज ज्ञान का हो सकता है, किसी और चीज का हो सकता है, आत्मबल जरूर होना चाहिए उसमें, नहीं तो वो धार्मिक नहीं हो सकता। और आत्मबल आता है आत्मज्ञान से, स्वयं को जानने से। रामकृष्ण ये भी कहते हैं गृहस्थ लोगों के लिए कि एक या दो संतान हो जाने के बाद पति पत्नी को भाई बहन की तरह रहना चाहिए और केवल भगवान के विषय में ही बातचीत करनी चाहिए। ऐसा करने पर दोनों का मन भगवान की ओर आकर्षित होगा और पति पत्नी के साधना मार्ग में सहायक होगी। माने पत्नी पति के साधना मार्ग में और पति पत्नी के साधना मार्ग में सहायक होगी। कहने का तात्पर्य यह है कि पूरा जीवन सिर्फ संतान पैदा करने में या अपनी वासना को पूरा करने में ही मत बिता देना। जीवन में कुछ सार्थक है उस ओर भी ध्यान दे देना। कहीं ऐसा ना हो कि तुम भोग में ही लिप्त रहो और जब समय ना रहे तब पता चले। तो कहने का तात्पर्य यह है कि जितना जल्दी हो सके जीवन को एक सही दिशा दे दो। और भाई बहन से तात्पर्य यह नहीं है कि तुम वैसा दिखावा करो। भाई बहन से तात्पर्य यह है कि अब एक दूसरे को भोग की दृष्टि से ना देखो, एक दूसरे को सिर्फ शरीर जानकर मत देखो, एक दूसरे का ज्ञान देखो, समझ देखो, बोध देखो, ताकि अंत में फिर किसी तरह का पछतावा ना हो। रामकृष्ण कहते हैं कि गृहस्थ के कर्तव्य हैं कि प्राणियों के प्रति दया, भक्तों की सेवा और भगवान के पवित्र नाम का स्मरण कीर्तन करना। गृहस्थ हैं, ये सिर्फ गृहस्थ के लिए ही नहीं है, ये तो हर किसी का कर्तव्य है कि वो प्राणियों के प्रति दया रखे, करुणा रखे। अपने जीवन में देखो, क्या तुम रखते हो? अगर हमारे किसी भी कृत्य से किसी भी तरह अगर प्राणियों को, जीव जंतुओं को, निर्दोषों को समस्याएं होती हैं, जानते बूझते हम उनको पीड़ा देते हैं, तो वहाँ हम स्वयं को आध्यात्मिक, धार्मिक, भक्त कुछ नहीं कह सकते। हम अपने आप को एक इंसान भी नहीं कह सकते, क्योंकि हम जानते बूझते किसी को पीड़ा दे रहे हैं, अपने स्वाद के लिए, अपने शौक के लिए, पल भर की मस्ती के लिए। तो ऐसा ना करें। और आगे कहा है कि भक्तों की सेवा करें और भगवान के पवित्र नाम का स्मरण करें। इसका अर्थ क्या है? भक्तों की सेवा करने का अर्थ है कि भक्त वो हैं जो भगवान के कार्यों में लगे हैं, माने संसार में जो भी उचित है, सही है, ज़रूरी है, उन कार्यों में बहुत लोग लगे होते हैं, उन्हीं को कहते हैं भगवान के भक्त होना। भगवान के भक्त होने का अर्थ ये नहीं है कि रोज धूप बत्ती कर दी, नारियल फोड़ दिया, भगवान के नाम पर, शिव जी के नाम पर दर्जनों सैकड़ों लीटर दूध बहा रहे हो, माता के नाम पर बलि चढ़ा रहे हो, जबरन का जयकारा लगा रहे हो, ढोल पीट रहे हो, परेशान कर रहे हो लोगों को, माइक लगा लगा कर चिल्ला रहे हो। ये नहीं होता है भक्त। ये तो गंवारों का काम है, ये तो कायरों का काम है, ये तो डरपोक लोगों का काम है, ये दिखावटी लोगों का काम है। अरे भगवान जहाँ है वहाँ तो शांति हो, भजन हो, कीर्तन हो, ज्ञान हो, शिक्षा हो, विद्या हो, वहाँ जाकर अंधकार मिटे। और आजकल हम देखते हैं बस बाजे बज रहे हैं, डीजे जैसे बज रहे हैं, वहाँ कहाँ शांति बची अब। भगवान तो कब के चले गए वहाँ से। तो भक्तों की सेवा करने का अर्थ है कि जो सचमुच आज संसार की जो समस्याएं हैं, दुख हैं, दर्द हैं, उन सब के निवारण के लिए जो भी कोई लगा हुआ है, नदी, पर्वत, पहाड़, जंगल, पशु, पक्षी, इन सब के कल्याण के लिए जो लगा हुआ है, धर्म को जन जन तक पहुंचाने के लिए जो लगा हुआ है, सही धर्म को, सही ज्ञान को पहुंचाने के लिए जो लगा हुआ है, तुम उसकी सेवा करो। उसकी सेवा करने का अर्थ है उसकी सहायता करो।
उसके साथ खड़े हो जाओ, उसका हाथ बटाओ, उसको ताकत दो, उसको मजबूती दो। ये होता है भक्तों की सेवा करना। भक्तों की सेवा करना वो नहीं होता है जैसे कई जगह हम देखते हैं कि लोग किसी भगवान के नाम पर नाचने गाने कूदने वालों को, उनके नाम पे थोड़ी बहुत बकवास करने वालों को बैठा लेते हैं, उनकी पेट पूजा करो, उनको उनके हाथ पैर दबाओ, उनको पैसा दे दो और देखेंगे कि उन पैसों को वो बर्बाद करेंगे व्यर्थ चीज़ों में। ऐसा नहीं करना है। ध्यान से देखना है कि तुम जिसे धन दे रहे हो, किसी भी तरह की सहायता दे रहे हो, वो धन वो सहायता कहाँ जा रही है। रामकृष्ण कहते हैं कि रुपये से केवल दाल रोटी आदि ही प्राप्त हो सकती है। उस रुपये को अपना सर्वस्व अथवा एकमात्र ध्येय या साध्य मत समझो। अर्थात धन तो केवल साधन है, हमारी कुछ आवश्यकताओं का समाधान है, आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वो ज़रूरी है। वस्तुओं का लेन देन करने के लिए धन की ज़रूरत होती है, लेकिन सिर्फ उसी को जीवन का उद्देश्य मत बना लेना। वही ध्येय नहीं होना चाहिए कि इसी के लिए तो जी रहे हैं। तुम पैसों के लिए थोड़ी ना पैदा हुए हो, जीने के लिए पैदा हुए हो। पैसा होता है ताकि तुम कपड़ा, मकान, भोजन, वस्त्र खरीद सको, और इन सबको खरीद करके खुद को तैयार किया तुमने। अब खुद को तैयार इसलिए थोड़ी ना किया है कि वापस पैसा कमाओ ताकि और तैयार हो सको। खाना फिर कमाना फिर खाना फिर कमाना, यही थोड़ा ना करना जीवन भर। कमाया है, खाया है, तो अब मशीन में कुछ अगर गाड़ी में पेट्रोल डाला है, उसकी सर्विसिंग कराई है, तब उसको उपयोग करो ना किसी मंजिल पर जाने के लिए, सही दिशा में आगे बढ़ने के लिए। तो कमाना है, खाना है और परमात्मा को, ईश्वर को, शांति को, प्रेम को, सत्कर्म को, परोपकार को अपना ध्येय बनाना है, उसमें लग जाना है। कल्पना करो उस व्यक्ति के जीवन की जिसने जीवन भर सिर्फ कमाया, खाया, कमाया, खाया और सोया, कमाया, खाया और सोया, बस यही करता रह गया। सोचो अंत में जब उसने अपने जीवन को पीछे मुड़कर देखा होगा तो कितना पछताया होगा कि जीवन उसे मिला था जीने को, संसार को देखने को, लोगों से प्रेम करने को, जीव जंतु पशु पक्षियों का भला करने को, लेकिन उसने किया क्या? एकदम उल्टा, पूरा जीवन बर्बाद किया, औरों को लूटा, औरों का नुकसान किया, जीव जंतु पशु पक्षी नदी तालाब को बर्बाद किया और अनेक तरह से संसार को गंदा किया। उसका कर्तव्य था कि जाने से पहले जितना हो सके अपनी तरफ से संसार को सुंदर बनाए, ताकि आने वाली पीढ़ियां, आने वाले लोगों को एक सुंदर संसार मिले। लेकिन उसने क्या कहा कि भैया एक ही तो जीवन मिला है, जितना हो सके भोगो, आने वालों का क्या होता है हमें क्या मतलब, वो अपना देखेंगे, हम तो भोगेंगे। इस तरह की जिसकी मानसिकता होती है वो राक्षस प्रवृत्ति का होता है।
तो अपने जीवन में अगर ऐसी धारणा आपने बना रखी है कि हमको क्या करना, आने वाले देखेंगे उनका, हम तो भोगेंगे, हम तो बर्बाद करेंगे, जीवन को नष्ट करेंगे, संसार को नष्ट करेंगे, तो ऐसा मत करना। नहीं तो अंत में आप ही पछताओगे कि आप एक सुंदर सही जीवन जी सकते थे, लेकिन अज्ञान के कारण कुछ ना किया। रामकृष्ण कहते हैं कि जब अहम मर जाता है तब सारे क्लेश मिट जाते हैं। तुम हजार तर्क विचार करो पर अहम नहीं जाता। हमारे जैसे लोगों के लिए मैं भगवान का भक्त हूं ये भाव रखना अच्छा है। वो कह रहे हैं कि अहम मर जाता है तो सारे क्लेश मिट जाते हैं। देखो, हमारा ये जो जीवन है ना, इसमें समस्या अहम है। अहम माने हमारा ये मैं भाव। हम हर जगह इस मैं को ही पुष्ट कर रहे होते हैं, इसी को बड़ा चढ़ाकर दिखाने की कोशिश करते हैं। हम हमेशा इसको बचाए रखना चाहते हैं, इसको चोट नहीं लगने देना चाहते हैं। जब भी कोई कुछ कहता है तो बुरा जिसे लगता है वो कौन होता है? यह हमारा अहम होता है, इसको इतना बुरा लगता है। कोई अच्छा कह दे तो ये बड़ा खुश हो जाता है, कोई बुरा कह दे तो इसको बुरा लग जाता है। यही तो हमारा अहम है और यही सारी समस्याओं की जड़ है। पर सोचो, जो तुम्हारा भला चाहेगा वो तो तुम्हें बुरा भी कह देगा, अच्छा भी कह देगा। तुम गलत मार्ग पर बढ़, बढ़ रहे हो तो डांटेगा भी, पर अगर तुम्हारा अहंकार बीच में आएगा तो वो क्या कहेगा कि अच्छा मुझे सिखा रहा है, मुझे डांट रहा है। तो जो तुम्हारा भला चाहता था तुम उसके भी दुश्मन हो जाओगे, उसको भी अपना दुश्मन मान लोगे। तो जीवन की अनेक समस्याओं का कारण ये अहम है, ये मैं भाव है। तो जब भी देखो कि तुम अपने आप को बचाने के लिए सही को भी गलत ठहरा रहे हो, तब जान लेना कि तुम्हारा अहंकार है जो तुम्हें भटका रहा है। सतर्क हो जाना। इसीलिए रामकृष्ण कहते हैं कि स्वयं को कहो कि मैं तो भगवान का भक्त हूँ, मैं भगवान का भक्त हूँ। ऐसा कहने का इसका तात्पर्य क्या है? इससे क्या होगा? इससे ये जो अहंकार है ना, ये अपने आप को भगवान नहीं मानेगा, अपने आप को मालिक नहीं मान लेगा। नहीं तो हमारा अहंकार कहता है कि हम ही सब कुछ हैं। तो जब हम कहते हैं कि मैं भगवान का भक्त हूं, अर्थात ये झुका हुआ है भगवान के सामने, ये नाच नहीं रहा सर पे चढ़ के। इसलिए कह रहे हैं वो कि स्वयं को भगवान का भक्त कहो, भगवान का दास कहो आदि। और अंत में हर गृहस्थ लोगों के लिए, हर व्यक्ति के लिए रामकृष्ण कहते हैं कि भगवान को पाने के लिए कुछ अनुकूल बातों की नितांत आवश्यकता है। उसमें पहला है साधु संग। साधु संग माने जिसने स्वयं को साध लिया हो, ऐसे व्यक्ति का संग होना चाहिए। स्वयं को साधने का तात्पर्य है जो जानकर जी रहा है, जो आत्मज्ञान में जी रहा है, जो जीवन की समझ रखता है, जो सही कर्म में लगा हुआ है, जिसने स्वयं को साध लिया है, जो अब अपने अहंकार का दास नहीं रहा, वह साधु साधु है। तो साधुओं का संग करो। सद विवेक सद विवेक भी जरूरी है। हमें विवेक हो, सिर्फ बुद्धि नहीं हो, बुद्धि से आगे विवेक होता है, जहां हम लाभ और हानि से आगे बढ़ कर के उचित अनुचित को देख पाते हैं। बुद्धि तो लाभ और हानि को देखेगी, लेकिन विवेक उचित और अनुचित को देखेगा। जैसे कोई मान लो कोई व्यक्ति है जो मांसाहार करता है, या फिर कोई व्यक्ति है जो मांस का व्यापार करता है। अब अगर वो बुद्धि लगाएगा तो क्या कहेगा कि उसको व्यापार करने में फ़ायदा हो रहा है तो उसको व्यापार करना चाहिए। पर अगर वो विवेक लगाएगा, विवेक से देखेगा तो क्या कहेगा कि जीव हत्या उचित नहीं, किसी को पीड़ा देना, हिंसा करना ठीक नहीं। तो विवेक क्या कहेगा कि ये ऐसा व्यापार मत करो। तो सदविवेक भी चाहिए, माने जिसकी नीयत हो सही को चुनना, ऐसा विवेक। बुद्धि की जब नीयत सही होती है तब बुद्धि ही आगे होकर, आगे चलकर विवेक कहलाने लगती है। तो सिर्फ लाभ हानि मत देखो, किसी भी कृत्य में उचित अनुचित को भी देखो, सही और गलत क्या है उसको भी देखो। तो साधु संग चाहिए, सद्विवेक चाहिए और तीसरा सदगुरु कृपा चाहिए। और सदगुरु की कृपा का अर्थ ये नहीं है कि वो तुम्हें कुछ आशीर्वाद दे देगा, कोई शक्ति दे देगा। सदगुरु का मिल जाना ही सदगुरु कृपा होती है। फिर उससे जो सीखो, जो जानो, उसको जियो, तो अपने आप जीवन में सही परिवर्तन आएंगे। इस तरह गृहस्थ लोगों के लिए और हर किसी व्यक्ति के लिए रामकृष्ण बातें कहते हैं, और यदि उनको आपने सुना है तो उनकी तरफ से धन्यवाद।